हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Last EXAM के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। बिल्कुल दोस्तों, आपकी जो क्लास है दोस्तों आज भी रिकॉर्डेड फॉर्म में ही आपको मिलने वाली है, क्योंकि हमारे यहाँ पर थोड़ा सा टेक्निकल इशू हो रहा है एक दो दिन से, वो जल्द ही हम सही करवाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं है प्यारे बच्चे। आपकी जो क्लास है कंटिन्यू रहेगी, आपको टाइम टू टाइम आपकी क्लास मिलती रहेगी, इसके जिसकी वजह से आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, हम आपके बिल्कुल साथ हैं। ठीक है दोस्त, चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए प्यारे बच्चे अपन जो है क्लास की यहाँ पर स्टार्टिंग कर देते हैं गणपति बप्पा का नाम लेते हुए, और <clears throat> class अपन स्टार्टिंग कर देते हैं। यहाँ पर ये क्या हो गया, चलो अच्छा, ये सुबह सुबह नाराज़ हो जाता है थोड़ा सा कि इसको जब इसको साफ नहीं करते थोड़ा सा नाराज़ हो जाता है बोर्ड। चलिए प्यारे बच्चे, आप सभी के लिए एक छोटा सा मोटिवेशन कोट है, और वो मोटिवेशन कोट क्या है कि विकल्प मिलेंगे बहुत मार्ग में, विकल्प मिलेंगे बहुत मार्ग भटकाने के लिए, कि अरे विकल्प मिलेंगे बहुत मार्ग भटकाने के लिए, संकल्प एक ही काफी है मंजिल तक जाने के लिए। बिल्कुल सही बात कही गई है, सही बिल्कुल पते की बात कही गई है। अगर तुम तैयारी करना स्टार्ट कर दोगे तो भाई साहब तुम्हारे सामने ऐसे ऐसे लोग आएंगे कि यार क्या तैयारी कर रहा है ना, मेरे मामा का लड़का है, मैं लगवा दूंगा तेरे को। <clears throat> ठीक है, मेरा मामा लगता है दिल्ली पुलिस में, मेरा भाई लगता है दिल्ली पुलिस में, कमिश्नर तक की जानकारी है कि एक मिनट में सेट करवा देगा। मेरे भाई कोई नहीं करवाएगा, बाद में जब पेपर हो जाएगा ना उसके बाद वो मामा बुआ फूफा चाचा ताऊ कोई नहीं दिखेगा। ठीक है, तब वो ताना मारने के लिए आ जाएंगे, अरे मान तो पता ही था यार छोरा पढ़ता ही नहीं है, है ना, मान तो पता ही था छोरा पढ़ता ही नहीं है, जयपुर में जयपुर रहता था और भाई या फिर दिल्ली रहता था, क्या दोस्तों मटर गश्ती करता था, ये तो पता था हमको। लेकिन अगर मान लो तुम अगर तैयारी करते हो, नौकरी लग जाते हो, तो उनकी जबान ये हो जाएगी, अरे हमको हमको तो पता है यार छोरा एक नंबर का है, कभी किसी से कभी किसी के साथ बैठा नहीं देखा, कभी बाजार में घूमते नहीं देखा, सारा दिन भाई साहब पढ़ता ही रहता था, हमको तो पता है ये तो लगने ही वाला है। तो ये एक बिल्कुल रियलिटी है, आप आप बिल्कुल देखी होगी, आपने नहीं देखी है तो जल्दी ही देख लोगे। ठीक है, ये बिल्कुल एक रियलिटी है एक समाज की, है ना, जो आप बिल्कुल बिल्कुल देख पाओगे। चलिए इन बातों को छोड़ो एक बार और क्लास के अपन यहाँ पर प्यारे बच्चे स्टार्टिंग कर देते हैं। प्रश्न संख्या पहला, शानदार जानदार प्रश्न, प्रश्न संख्या पहला कि पांचवें राज्य खाद्य सूचकांक 2023-24 में बड़े राज्यों में पहला स्थान किसने प्राप्त किया? तो प्यारे बच्चे बड़े राज्यों में जो पहला स्थान है किसके अंदर, पांचवें राज्य खाद्य सूचकांक 2023-24 के अंदर ये किया गया है किसके द्वारा, केरल के द्वारा। केरल ने किया है पहले नंबर का स्थान प्राप्त। किसने कर लिया दोस्त, यहां पर कर लिया है केरल ने, केरल ने कर लिया है। और ये जो है जारी किसने किया, तो प्यारे बच्चे नोट करेंगे जो आपके मनसुख मंडाविया जी हैं। कौन है, मनसुख मंडाविया, इन्होंने जारी किया है। और मनसुख मंडाविया कौन है? ये है आपके स्वास्थ्य मंत्री। ये कौन है प्यारे बच्चे? आपके स्वास्थ्य मंत्री हैं मनसुख मंडाविया। इसको जो है जारी करने का भी कोई तो, जारी करने का उद्देश्य क्या रखा गया है, तो लिखेंगे एक बार जल्दी से। उद्देश्य है इसका स्वस्थ प्रतिस्पर्धा, स्वस्थ प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना, स्वस्थ प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना और पौष्टिक भोजन का प्रावधान, और पौष्टिक भोजन का प्रावधान सुनिश्चित करना, और पौष्टिक भोजन का पौष्टिक भोजन का प्रावधान प्रावधान सुनिश्चित करना, सुनिश्चित करना, ठीक है, सुनिश्चित करना। ये हो जाएगा क्या इसका उद्देश्य, सुनिश्चित करना। अब बात आती है कि गुरुजी पहले नंबर पर तो कौन सा आ गया? केरल राज्य, लेकिन और दूसरे नंबर पर कौन सा है, तीसरे नंबर पर कौन सा है, तो जल्दी से लिखो एक बार प्यारे बच्चे, जो आपका दूसरे नंबर पर है ना, दूसरे नंबर पर कौन सा राज्य है? देखो पहले नंबर पर तो है केरल, ठीक है, दूसरे नंबर पर कौन सा राज्य है आपका? पंजाब। दूसरे नंबर पर आ जाएगा पंजाब। तीसरे नंबर पर है प्यारे बच्चे आपका तमिलनाडु। तीसरे नंबर पर कौन सा है? तमिलनाडु है। इसके बाद चौथे नंबर पर हो जाएगा प्यारे बच्चे आपके मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के बाद आपका हो जाएगा बिल्कुल चार राज्य तक ही आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है, केरल हो जाएगा, पंजाब हो जाएगा, तमिलनाडु हो जाएगा, मध्य प्रदेश हो जाएगा, और एक पांचवा और लिख लो दोस्तों उत्तर प्रदेश, पांचवा और लिख लीजिए उत्तर प्रदेश। इन पांचों में से ही आपके प्रश्न यहाँ पर पुटअप होगा, पांचों में से ही आपके यहाँ पर प्रश्न जो है प्यारे बच्चे पुटअप हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्या बात करें कि गुरुजी केरल है तो केरल के बारे में ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि हम कुछ बातें ना करें, तो बिल्कुल मेरे भाई केरल राज्य के बारे में यहां पर जरूर से बातें नोट करेंगे। पहली बात तो क्या है केरल राज्य के बारे में, देखो केरल की जो राजधानी है यहां पर आप नोट डाउन करना सर, केरल की जो राजधानी है, राजधानी क्या हो जाएगी, तो प्यारे बच्चे नोट करेंगे एक बार, तिरुवनंतपुरम। तिरुवनंतपुरम बोलेंगे एक बार सभी, क्या हो जाएगी? तिरुवनंतपुरम, ठीक है। इसके बाद सर यहाँ के जो, यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं, ठीक है, यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो कौन हो जाएंगे? सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे एक बार, पिनरई विजयन। पिनरई विजयन हो जाएंगे यहाँ के क्या मुख्यमंत्री। अगली बात करें कि सर यहाँ के वर्तमान में जो राज्यपाल हैं, राज्यपाल कौन हो जाएंगे? आरिफ मोहम्मद खान। आरिफ मोहम्मद खान ये कौन हो जाएंगे यहाँ के वर्तमान में राज्यपाल हो जाएंगे, ठीक है।
आया समझ में? इसके बाद नेक्स्ट बात करें दोस्त किसके बारे में, सर केरल जो राज्य है इसका गठन कब होता है? तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे 1 नवंबर 1956 के अंदर होता है क्या इसका गठन होता है। कब? 1 नवंबर 1956 के अंदर केरल राज्य का गठन होता है। नेक्स्ट क्या नोट करेंगे कि सर यहाँ की जो भाषा चलती है, भाषा कौन सी चलती है? सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे मलयालम भाषा चलती है। कौन सी चलती है? मलयालम भाषा चलती है। इसके बाद नेक्स्ट क्या पूछ सकता है आपसे कि सर केरल को जो है, केरल को और क्या कहा जाता है? केरल को कहा जाता है आपके गोड्स ऑन कंट्री। केरल को क्या कहा जाता है? गोड्स ऑन कंट्री कहा जाता है केरल को। इसके बाद यहां पर जो राज्यसभा की सीटें हैं वो आ जाएंगे आपके 9, लोकसभा की सीटें हैं वो आ जाएंगे आपके 20, और जो विधानसभा की सीटें हैं वो आ जाएंगे आपके 140। बोलेंगे सभी एक बार। इसके बाद सर जो यहाँ का केरल का जो हाई कोर्ट पड़ता है कोची पड़ता है, सभी प्यारे बच्चे बोलेंगे एक बार, ठीक है, कोची पड़ता है जो कि कहां पर है? केरल के अंदर है। नेक्स्ट क्या पूछ सकता है सर आपसे, जो यहाँ के शास्त्रीय नृत्य है, देखो नृत्य भी दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है आपका लोक नृत्य, एक होते हैं शास्त्रीय नृत्य। तो यहाँ पर किसके बारे में बात करते हैं प्यारे बच्चे, पहले एक बार शास्त्रीय नृत्यों के बारे में, जिसमें पहला कौन सा हो जाएगा आपका कथकली, कथकली हो जाएगा, और एक हो जाएगा प्यारे बच्चे आपका मोहिनीअट्टम। कथकली और मोहिनीअट्टम ये दोनों हो जाएंगे आपके, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट अगर बात करें प्यारे बच्चे कि यहाँ के सर जो लोक नृत्य है, लोक नृत्यों से भी काफी ज्यादा प्रश्न आजकल पुटअप हो रहे हैं, तो मेरे भाई लोक नृत्य भी एक बार नोट डाउन करना। पहला लोक नृत्य कौन सा हो जाएगा आपका? कुड़िया, बिल्कुल जो आपका कुड़िया कुडम है, पहला लोक नृत्य कौन सा हो जाएगा? कुड़िया कुडम हो जाएगा। अगली बात करें सर दूसरा लोक नृत्य कौन सा हो जाएगा प्यारे बच्चे? हो जाएगा आपका काली अट्टम। दूसरा लोक नृत्य कौन सा हो जाएगा यहाँ पर आपका? हो जाएगा काली अट्टम। काली अट्टम के बाद काली अट्टम हो जाएगा। काली अट्टम के, ती, के बाद तीसरा लोक नृत्य मैंने आपको बताया था कौन सा हो जाएगा आपका? कोलकली, ठीक है, कोलकली हो जाएगा आपका तीसरा लोक नृत्य। कुड़िया कुडम, काली अट्टम, कोलकली, और लास्ट लास्ट है आपके थेयम, थेयम के आगे आ जाएगा उपमा। तो ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे आपके क्या हो जाएंगे? लोक नृत्य हो जाएंगे। चलिए गुरुजी अगली बात कर लेते हैं। अब अगली बात क्या करें भाई साहब, यहां पर लोक नृत्य हो गए। लोक नृत्य के बाद एक यहां पर नोट डाउन करिएगा सभी प्यारे बच्चे त्योहार के बारे में कि जो केरल राज्य के बारे में, जो केरल केरल राज्य है, केरल राज्य में कौन कौन से त्योहार मनाए जाते हैं। तो पहली बात करें तो प्यारे बच्चे केरल राज्य के अंदर मनाया जाता है ओणम त्योहार, ठीक है। ओणम के बाद मन ओणम तो कब मनाया जाता है? ओणम मनाया जाता है आपके फसल कटाई के टाइम। और विशु कब मनाया जाता है? विशु मनाया जाता है आपके कब? जब जो नववर्ष होता है, नई साल होती है, तब मनाया जाता है यहाँ पर विशु, ठीक है। विशु के बाद मनाएंगे आपके कौन सा?
अतुबेला, अतुबेला त्योहार। अतुबेला के बाद, अतुबेला के बाद प्यारे बच्चे मनाएंगे आपका अट्टुकल पोंगल, ठीक है, अट्टुकल पोंगल, अट्टुकल पोंगल मनाया जाएगा, अट्टुकल पोंगल मनाया जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्या बात करें गुरुजी, त्योहार बता दिए, लोक नृत्य बता दिए, अब एक बार नेशनल पार्क बता दो तो भाई साहब न्याल कर दो गुरुजी। चलो न्याल कर देंगे अब की बार नेशनल पार्क। और देख लो एक बार नेशनल पार्क, नेशनल पार्क से कौन कौन से आपके प्रश्न पुटअप हो सकते हैं। तो प्यारे बच्चे नेशनल पार्क पहला नोट डाउन कर देना, पहला नेशनल पार्क आप नोट करना यहाँ पर, ठीक है। नेशनल पार्क के अलावा पहले मैं आपको ये, ये बता दूं तो यहाँ के जो हैं, जो आपके हवाई अड्डे, हवाई अड्डे एक बार नोट करना यहाँ के भाई, हवाई अड्डे हैं यहाँ के कुछ फेमस फेमस हवाई अड्डे। हवाई अड्डे से काफी बार प्रश्न जो है आपका पुटअप होता है हवाई अड्डे से, और हवाई अड्डे नोट करना, एक तो हो जाएगा आपका त्रिवेंद्रम हवाई अड्डा, त्रिवेंद्रम इंटरनेशनल हवाई अड्डा, ठीक है, क्योंकि ये पूछा गया प्रश्न है त्रिवेंद्रम का, त्रिवेंद्रम हवाई अड्डा। नेक्स्ट आ जाएगा प्यारे बच्चे आपका कोचिन इंटरनेशनल हवाई अड्डा। अगला आ जाएगा प्यारे बच्चे आपका कालीकट इंटरनेशनल हवाई अड्डा, और कालीकट के बाद हो जाएगा आपका कन्नूर, कन्नूर इंटरनेशनल हवाई अड्डा, ठीक है। अगली बात करें गुरुजी, अगली बात क्या करेंगे यहाँ पर सर, जो यहाँ के बांध है, बांध कौन कौन से हैं, तो सभी प्यारे बच्चे जल्दी से नोट डाउन करेंगे। एक तो हो जाएगा यहाँ का इडुक्की बांध, इडुक्की बांध के बाद एक आ जाएगा आपका कौन सा, मुल्ला पेरियार, मुल्ला पेरियार बांध। और मुल्ला पेरियार बांध के बाद कौन सा हो जाएगा आपका चिमनी बांध। मुल्ला पेरियार के बाद कौन सा हो जाएगा प्यारे बच्चे बोलेंगे एक बार, चिमनी बांध। अब देखो बात है समझने की यहां पर कि जो आपका इडुक्की बांध और मुल्ला पेरियार बांध है ये किस नदी के किनारे है, तो प्यारे बच्चे बोलेंगे एक बार, ये है आपके पेरियार नदी के किनारे। और जो आपका चिमनी बांध है ये किस नदी के किनारे है, तो ये हो जाएगी आपके चिमनी नदी के किनारे। तो ये सारी चीजें आप एक बार जरूर से लिखना। अगली बात क्या करें बांध के बाद, तो सर यहां पर बता दो एक बार पर्यटक स्थल, पर्यटक स्थल घूमने कहां कहां पर जाएंगे, तो मेरे भाई पद्मनाभ स्वामी मंदिर, जो आपका पद्मनाभ, पद्मनाभ स्वामी मंदिर, पहले तो चलेंगे यहां पर पद्मनाभ स्वामी मंदिर। अगली क्या चलेंगे गुरुजी, अगला हो जाएगा आपका सबरीमाला मंदिर, ठीक है। अगला क्या हो जाएगा प्यारे बच्चे आपका पद्मनाभ स्वामी मंदिर, सबरीमाला मंदिर, और एक हो जाएगा दोस्त आपके कलामंडलम, ठीक है, एक हो जाएगा कौन सा प्यारे बच्चे, कलामंडलम, ठीक है। ये तीन चार चीजें हैं यहां पर घूमने लायक।
एक लास्ट पॉइंट और नोट कर लेना दोस्त, यहाँ पर जो बंदरगाह है, बंदरगाह कौन कौन से हैं ये भी एक बार आप जरूर से नोट डाउन करना। कोचिन बंदरगाह है एक तो, है ना, एक तो है आपका कोचिन बंदरगाह और एक है आपका कोझीकोड बंदरगाह। एक कौन सा है आपका कोझीकोड बंदरगाह। तो सभी प्यारे बच्चे एक बार ये सारी इंफॉर्मेशन नोट डाउन करेंगे ओडिशा राज्य के बारे में, यहाँ की कुछ महत्वपूर्ण स्टैटिक है जीके। चलिए नेक्स्ट बात करें गुरुजी, यहाँ पर जो है देखो छोटे राज्यों में शीर्ष प्रदर्शन करता राज्य, वो तो मैंने बताए थे कौन, वो तो अपन ने क्या बात करी थी पांचवें राज्य के बारे में, पांचवें राज्य में बड़े राज्यों के बारे में बात करी थी। अब यहाँ पर जो है आपके छोटे राज्यों के बारे में है, जिसमें छोटे राज्यों में कौन कौन से राज्य हैं, गोवा, मणिपुर, सिक्किम, मेघालय और नागालैंड। बोलेंगे एक बार सभी, गोवा, मणिपुर, सिक्किम, मेघालय और नागालैंड। अगली बात करें सर, जो केंद्र शासित प्रदेशों में शीर्ष स्थान पर कौन कौन से हैं आपके, जम्मू कश्मीर, दिल्ली, चंडीगढ़, लद्दाख, अंडमान निकोबार। बोलेंगे सारे प्यारे बच्चे एक बार, जम्मू कश्मीर, दिल्ली, चंडीगढ़, लद्दाख और अंडमान निकोबार। ठीक है, चलिए अब बात करें गुरुजी अपनी सफलता सीरीज के बारे में। अब देखो पहला प्रश्न, जो आपका भ्रूण है सर, भ्रूण किसमें मिलता है? भ्रूण का मतलब क्या होता है? भ्रूण के से आधार, भ्रूण से डायरेक्ट आप सोच, सोचते होंगे कि भाई साहब जो महिलाएं होती हैं जब प्रेग्नेंट होती हैं तो उसे भ्रूण कहा जाता है। बिल्कुल भाई उसे भी भ्रूण कहते हैं, लेकिन यहाँ पर उस भ्रूण की बात नहीं कही गई है। ऑप्शंस के आधार पर कहा गया है कि बीज के अंदर, ठीक है, बीज में पाया जाता है भ्रूण। और यही चीज जो है महिलाओं के अंदर भी होती है, अंडाशय होता है एक प्रकार का बीज के टाइप का, उसी को भ्रूण कहा जाता है। ठीक है, ऑटोगैमी किसे कहते हैं? तो सभी प्यारे बच्चे लिखेंगे एक बार, जो आपका स्वपराग, स्वपराग कण होता है इसे कहा जाता है क्या? ऑटोगैमी। एलोगैमी किसे कहते हैं? सभी प्यारे बच्चे बोलेंगे आपके पर पराग कण, पर पराग कण को कहा जाता है क्या? एलोगैमी। अगली बात करें सर, न्यूटन मीटर का मात्रक क्या है? तो प्यारे बच्चे न्यूटन मीटर का जो मात्रक है आपके ऊर्जा, ठीक है, ऊर्जा का मात्रक है न्यूटन मीटर। भारत में मताधिकार और निर्वाचित होने का जो अधिकार है वो क्या है? एक प्रकार का प्यारे बच्चे आपका विधिक अधिकार है। क्या है आपका? एक प्रकार का विधिक अधिकार, ठीक है, एक प्रकार का विधिक अधिकार है। चलिए नेक्स्ट बात करें सर प्रश्न संख्या दो के बारे में यहां पर कि सर नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना किस राज्य में शुरू करी गई है? तो सभी प्यारे बच्चे लिखेंगे एक बार, जो आपकी नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना है ये शुरू करी गई है कहां पर प्यारे बच्चे? उत्तर प्रदेश के अंदर। उत्तर प्रदेश के अंदर ये शुरू करी गई है। ठीक है, उत्तर प्रदेश को दुग्ध उत्पादन के क्षेत्र में अग्रणी राज्य बनाने के लिए एक हजार करोड़ रुपए की लागत से नंद बाबा दुग्ध योजना शुरू करी गई है। कितनी? एक हजार करोड़ रुपए की लागत से। ये जो मिशन है दुग्ध उत्पादकों को डेयरी सहकारी समितियों के माध्यम से गांव में गांव में उचित मूल्य पर अपना दूध बेचने की सुविधा प्रदान करता है, याद रखना। इस मिशन के तहत उत्पादों को गांव में ही दूध की बिक्री की सुविधा के लिए डेयरी किसान उत्पादक संगठन बनाए जाएंगे। बिल्कुल ये सारी चीजें हैं किसके बारे में, जो आपका जो आपका नंद बाबा दुग्ध योजना है इसके बारे में, ठीक है। चलिए अगली बात करें भाई साहब वापस से सफलता सीरीज के बारे में कि सर मड आइलैंड का जो निकटतम शहर है, तो सभी प्यारे बच्चे बोलेंगे एक बार मुंबई शहर है सबसे निकटतम शहर, मुंबई शहर है सबसे निकटतम शहर। अगली बात करेंगे कि सर सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना हुआ है, तो प्यारे बच्चे बोलेंगे नर्मदा नदी पर बना हुआ है क्या, सरदार सरोवर डैम। अगली बात करेंगे कि सर पुरानी जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से जानते हैं, तो प्यारे बच्चे बोलेंगे बांगर के नाम से। किस नाम से जानते हैं? बांगर के नाम से जान, जानते हैं पुरानी जलोढ़ मिट्टी को। संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी, अच्छा क्वेश्चन है, संसार का सक्रिय सब सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? किरायु। नाम पूछेगा आपसे क्या हो जाएगा? किरायु। शायद ये उत्तरी अमेरिका के अंदर ये मौजूद है किरायु, है ना, उत्तरी अमेरिका के के साइड का है किरायु। मत्स्य उद्योग की दृष्टि से कौन सा देश महत्वपूर्ण है? मछली पालन की दृष्टि से जो आपका नॉर्वे है, नॉर्वे देश है, यहां पर सर्वाधिक मात्रा में मछली पालन किया जाता है, ठीक है। चलिए अगली बात करें गुरुजी प्रश्न संख्या तीन के बारे में कि निम्न में से कौन कौन सा देश यूरोप में नाटो के अब तक के सबसे बड़े हवाई अभ्यास की मेजबानी करने वाला है? तो प्यारे बच्चे राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? जर्मनी। जर्मनी जो है नाटो के अब तक के सबसे बड़े हवाई अभ्यास की मेजबानी करने वाला है यूरोप के अंदर, ठीक है, जर्मनी करने वाला है। अब दोस्त यहां पर बात करते हैं किसके बारे में, एक बार जर्मनी के बारे में। तो जर्मनी की जो राजधानी है सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे बर्लिन। बर्लिन यहां की राजधानी है। करेंसी क्या हो जाएगी? यूरो। यूरो यहां की करेंसी है। और यहाँ के जो वर्तमान में यहाँ के जो वर्तमान में राष्ट्रपति हैं जिनका नाम क्या है? Frank Walter, Frank Walter Steinmeier, Frank Walter Steinmeier, ये कौन है प्यारे बच्चे? यहाँ के वर्तमान में राष्ट्रपति। तो सभी प्यारे बच्चे एक बार जरूर से बोलेंगे फ्रैंक वाल्टर स्टीनमेयर, ये क्या है यहाँ के वर्तमान में राष्ट्रपति है, ठीक है। चलिए बिल्कुल एक बार जरूर से बोलेंगे सभी लोग, है ना। अगली बात करें सर यहां पर प्रश्न, अगली बात करें कि सर पिट्स जो पीटर्सबर्ग क्लाइमेट डायलॉग की मेजबानी करी है तो प्यारे बच्चे किसने करी है? तो, तो दोस्त यहां पर करी गई है जर्मनी के द्वारा, जर्मनी के द्वारा करी गई है। अगली बात करें कि सर किसे जर्मनी का सर्वोच्च सम्मान मिला, तो प्यारे बच्चे बोलेंगे एंजेला मर्केल को। किसे मिला है? एंजेला मर्केल को दिया गया है।
अगली बात करें कि सर कौन अपने अंतिम शेष तीन परमाणु संयंत्रों को बंद करेगा? तो प्यारे बच्चे कौन करने वाला है? जो जर्मनी है, जर्मनी करने वाला है। ठीक है, अगली बात करें सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन वाले शहरों की लिस्ट में कौन शीर्ष पर रहा? तो भाई साहब शीर्ष पर कौन रहा है? यहां पर शीर्ष पर रहा है बर्लिन। यहां पर शीर्ष पर कौन रहा प्यारे बच्चे? बर्लिन रहा है यहां पर शीर्ष पर। ठीक है, चलिए अगली बात करें सर वापस से एक बार सफलता सीरीज के बारे में कि सर मूल घाटी क्या है? मूल घाटी है कहां पर है? मूल घाटी है आपके कहां पर? कैलिफोर्निया के अंदर। मूल घाटी कहां पर है? कैलिफोर्निया में है मूल घाटी। अगली बात करें कि पिग्मी जनजाति पाई जाती है। अरे पिग्मी जनजाति कहां पाई जाती है? आपके पाई जाती है अफ्रीका में। पिग्मी जनजाति कहां पाई जाती है? अफ्रीका के अंदर पाई जाती है। सिंधु सभ्यता नगरीय थी। सिंधु सभ्यता तो नगरीय थी, लेकिन वैदिक सभ्यता कैसी थी बताओ एक बार। जो वैदिक सभ्यता थी प्यारे बच्चे आपके ग्रामीण थी। वैदिक सभ्यता कैसी थी? ग्रामीण सभ्यता थी। अगली बात करें कि जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? तो प्यारे बच्चे बोलेंगे जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द हो जाएगा? यहां पर यह हो जाएगा आपका कैवल्य। कैवल्य शब्द हो जाएगा पूर्ण ज्ञान के लिए। अगली बात करें कि बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहां भेजा था? तो प्यारे बच्चे अशोक को भेजा था यहां पर तक्षशिला के अंदर। अशोक को कहां भेजा था? तक्षशिला के अंदर भेजा था अशोक को। ठीक है, चलिए अगली बात करें प्यारे बच्चे प्रश्न संख्या चार के बारे में कि निम्न में से किसे भू भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो सभी प्यारे बच्चे एक बार जल्दी से बोलेंगे किसे किया गया है? तो दोस्त ये किया गया है आपके जनार्दन प्रसाद को। किसे कहा गया, किसे करा गया है? जनार्दन प्रसाद को किया गया है। आज के बाद याद रखना। अब जो गिरीश चंद्र मुर्मू है ये क्या है? तो दोस्त ये है आपके विश्व स्वास्थ्य संगठन, जो आपका विश्व स्वास्थ्य संगठन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन का बाहरी लेखा परीक्षक, विश्व स्वास्थ्य संगठन का बाहरी लेखा परीक्षक है। अगली बात करेंगे कि श्री कृष्ण हरिहर शर्मा ये कौन है? तो प्यारे बच्चे नोट करेंगे कर्नाटक बैंक के, कर्नाटक बैंक के एमडी और सीईओ, कर्नाटक बैंक के एमडी व सीईओ। जो आपके चमन लाल है, चमन लाल कौन है? तो प्यारे बच्चे नोट करेंगे जो चमन लाल है आपके बर्मिंघम की, ये कौन हो जाएंगे? बर्मिंघम के पहले भारतीय मूल के लॉर्ड मेयर, बर्मिंघम के पहले भारतीय भारतीय मूल के, भारतीय मूल के क्या है प्यारे बच्चे? ये लॉर्ड मेयर है। भारतीय मूल के क्या है? लॉर्ड मेयर। बताइए एक बार, बोलेंगे सभी लोग, ठीक है। चलिए अगली बात करें सर, किन शासकों ने खजुराहो मंदिर स्थापत्य के निर्माण में सहयोग किया था? तो प्यारे बच्चे बोलेंगे किसने किया था? जो आपके चंदेल हैं, चंदेलों ने यहां पर कर दिया था। किसने किया था प्यारे बच्चे बोलेंगे एक बार, चंदेलों ने किया था सहयोग। ढाई दिन का झोपड़ा कहा, ढाई दिन का झोपड़ा, तो मेरे भाई ढाई दिन का झोपड़ा अपन पढ़ते आए हैं, कहां पर है? पहली बात तो अजमेर के अंदर है। कहां पर है? अजमेर के अंदर है ढाई दिन का झोपड़ा। और ये जो है इसका, ये एक पहले देखो, पहले एक ये संस्कृत विद्यालय था। ये जो ढाई दिन का झोपड़ा था, आप पढ़ोगे तो आपका पता चलेगा, ये पहले एक संस्कृत विद्यालय था जिसे तुड़वा दिया गया था और जिसे तुड़वाकर एक मस्जिद बना दिया गया। और जो मस्जिद है वो किसने बनाया था? वो बनाया था आपके कुतुबुद्दीन के द्वारा। कुतुबुद्दीन ने बनाया था मस्जिद, इसे तुड़वाकर। अगली बात करें कि सर कि विजयनगर किस नदी के तट पर है? तो प्यारे बच्चे बोलेंगे कि विजयनगर जो है आपके तुंगभद्रा नदी के तट पर। किस नदी के तट पर है प्यारे बच्चे बोलेंगे एक बार, तुंगभद्रा नदी के तट पर। रैदास किसके शिष्य थे? जो रैदास थे, रैदास के गुरु कौन थे? तो प्यारे बच्चे बोलेंगे रामानंद। रामानंद थे रैदास के गुरु। गुरु अर्जुन देव समकालीन थे। गुरु अर्जुन देव किसके समकालीन थे? तो बताएंगे सभी राइट आंसर एक बार। जो जहांगीर है, जहांगीर के समकालीन कौन थे? गुरु अर्जुन देव। ठीक है, चलिए अगली बात करें दोस्त यहां पर प्रश्न संख्या पांच के बारे में कि सर निम्न में से किसके द्वारा लिखित पुस्तक नालंदा का विमोचन हुआ है? तो प्यारे बच्चे बोलेंगे एक बार, नालंदा का जो विमोचन है किसने किया है? तो ये किया है यहां पर अभय के के द्वारा। अभय के ने किया है नालंदा पुस्तक का विमोचन। अब यहां पर बात करें गुरुजी, जो शांतनु गुप्ता है, शांतनु गुप्ता की भी एक पुस्तक है जिनका, जिसका नाम क्या है? Ajay to Yogi Adityanath. Ajay to Yogi Adityanath, ये हो जाएगी इसकी पुस्तक का नाम। अगली बात करें सर रस्किन बॉन्ड के बारे में, तो भाई साहब रस्किन बॉन्ड की पुस्तक कौन सी है? The golden years. The golden years हो जाएगी रस्किन बॉन्ड की पुस्तक। गोरी खान, गोरी खान की एक पुस्तक अभी हाल ही में रिलीज हुई है, my life, my life in design, my life in design, ये पुस्तक है किसकी? गोरी खान की। कौन सी? My life in design. तो ये कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं जो आप एक जरूर से याद रखिएगा सभी प्यारे बच्चे, ठीक है। चलिए अगली बात करें सर सफलता सीरीज के बारे में कि किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित करी थी? तो सभी प्यारे बच्चे बोलेंगे किसने करी थी?
मीर कासिम ने। सभी मेरे साथ बोलेंगे किसने करी थी? सर जी मीर कासिम ने करी थी। मुंगेर से स्थानांतरित, मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित कर दी थी। अगली बात करें सर सिखों के अंतिम गुरु, तो सभी प्यारे बच्चे बोलेंगे गुरु गोविंद सिंह। सिखों के अंतिम गुरु कौन है? गुरु गोविंद सिंह हो जाएंगे सिखों के अंतिम गुरु। अगली बात करें सर संविधान के निर्माण में कितना समय लगा था? लल्लू सा सवाल है, टुच्चा सवाल है, छोटा सा सवाल है, लेकिन बार बार पूछ लिया जाता है कि संविधान के निर्माण में आपको समय लगा था दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन। दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का यहां पर समय लगा था। संसद की कार्यवाही सूची में प्रथम विषय होता है, तो सभी प्यारे बच्चे होते हैं बोलेंगे क्या होता है? प्रश्न काल होता है। प्रश्न काल होता है कार्यवाही सूची में प्रथम विषय। अगली बात करेंगे सर लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष, तो सभी प्यारे बच्चे बोलेंगे लोकसभा की जो प्रथम महिला अध्यक्ष बनाई गई थी वो कौन थी? कल भी बताया था मैंने आपको, मीरा कुमार। मीरा कुमार थी लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष। सभी प्यारे बच्चे एक बार याद रखेंगे इसको, ठीक है। चलिए अगली बात करें सर प्रश्न संख्या छह के बारे में कि निम्न में से कौन सा देश क्रूड स्टील का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक बन चुका है? तो सभी प्यारे बच्चे बोलेंगे भारत देश। भारत देश बना है आपके दूसरे नंबर का। भारत देश बना है दूसरे नंबर का, चाइना बना है पहले नंबर का और जापान बना है आपके तीसरे नंबर का। सभी याद रखेंगे एक बार, भारत बना है दूसरे नंबर का, चाइना बना है पहले नंबर का और जापान बना है आपके तीसरे नंबर का। क्रूड स्टील का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक। चलिए अगली बात करें सर कि कावा महिला चैलेंज कप 2023 का जो खिताब जीता है किसने जीता है? अपने देश भारत ने जीत लिया है। पर्यटन क्षेत्र में शीर्ष स्थान हासिल किया है किसने किया है? तो सभी प्यारे बच्चे बोलेंगे एक बार जल्दी से श्रीलंका ने कर लिया है। अगली बात करें सितवे बंदरगाह का संचालन शुरू किया किसने शुरू किया है? ये किया है भारत ने। किसने शुरू किया है? भारत ने शुरू किया है। कहां से? म्यांमार से। किससे, कहां से? म्यांमार से शुरू किया है। आईसीसी पुरुष टेस्ट टीम रैंकिंग में number one test team, number one test team कौन सी बनी है? तो सभी प्यारे बच्चे बोलेंगे भारत की। भारत की टेस्ट टीम बनी है number one test team. Europe में रिफाइंड ईंधन का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता ये कौन बना है? तो सभी प्यारे बच्चे बोलेंगे एक बार भारत बना है सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता।
बोलेंगे एक बार सभी, ठीक है। चलिए अगली बात करें सर यहां पर सफलता सीरीज के बारे में एक बार फिर से, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या कहता है, प्रश्न संख्या पहला क्या कहता है कि संविधान की किस अनुच्छेद द्वारा लोक सेवाओं को संरक्षण प्रदान किया जाता है? तो सभी प्यारे बच्चे इसका राइट आंसर देंगे आर्टिकल 311 के तहत, आर्टिकल 311 के तहत। अगली बात करें सर क्षेत्रीय परिषदों का गठन किसके द्वारा किया गया है? तो सभी प्यारे बच्चे बोलेंगे राष्ट्रपति के द्वारा। किसके द्वारा किया जाता है? राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। अगली बात करें सर पानी की टंकी और ऊपर, पानी की टंकी को ऊपर से देखने पर कम गहरी दिखाई देती है, जिसका कारण क्या होता है? जिसका कारण होता है मेरे भाई अपवर्तन। इसका कारण क्या होता है? अपवर्तन होता है इसका कारण। बोलेंगे एक बार सभी। धूप के चश्मे की क्षमता कितनी होती है? तो सभी प्यारे बच्चे बोलेंगे एक डायप्टर। जो धूप का चश्मा होता है इसकी क्षमता कितनी होती है? एक डायप्टर होती है इसकी क्षमता। किस प्रकाश में उच्चतम ऊर्जा होती है? तो सभी प्यारे बच्चे बोलेंगे नीला प्रकाश जो होता है, नीले रंग का, ब्लू रंग का जो, ब्लू रंग की जो लाइट होती है इसमें उच्चतम ऊर्जा होती है। चलिए अगली बात करें सर प्रश्न संख्या सात के बारे में कि राजीव सिन्हा को निम्न में से किस राज्य का चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? तो प्यारे बच्चे बोलेंगे एक बार सभी, किस राज्य का किया गया है? यहां पर पश्चिम बंगाल का, पश्चिम बंगाल का चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है राजीव सिन्हा को अभी हाल ही के अंदर। और जो पश्चिम बंगाल की राजधानी है, राजधानी क्या हो जाएगी? कोलकाता हो जाएगी यहाँ की राजधानी। और जो कोलकाता है, कोलकाता है आपके हुगली नदी के किनारे। कहां पर है? हुगली नदी के किनारे बसी हुई है कोलकाता नदी। अगली बात करें प्यारे बच्चे, यहाँ की जो वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, यहाँ की वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी। और यहाँ के वर्तमान में जो आपसे राज्यपाल पूछे तो सभी प्यारे बच्चे एक बार नोट डाउन करेंगे, राज्यपाल कौन है? सी वी आनंद बोस, ठीक है, सी वी आनंद बोस, ये कौन हो जाएंगे यहाँ के वर्तमान में राज्यपाल, ठीक है मेरे भाई। चलिए अगली बात करें सर पश्चिम बंगाल के बारे में, तो यहाँ के जो, जो नेशनल पार्क हैं, नेशनल पार्क काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। पहला नोट डाउन कर लेना प्यारे बच्चे, Gorumara national park, Gorumara national park. एक आ जाएगा आपका Sundarban national park, Sundarban national park. एक हो जाएगा दोस्त आपके न्योरा घाटी, न्योरा घाटी नेशनल पार्क। और एक हो जाएगा दोस्त आपके बुक्सा, बुक्सा नेशनल पार्क। तो ये हैं कुछ यहाँ के महत्वपूर्ण नेशनल पार्क, ठीक है। चलिए अगली बात करें सर सफलता सीरीज में कि प्रदूषण मुक्त ईंधन है, तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे, जो आपका हाइड्रोजन है, प्रदूषण मुक्त ईंधन क्या है?
हाइड्रोजन हो जाएगा आपका प्रदूषण मुक्त ईंधन। सर्वोत्तम कोयला, तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे जो आपका एंथ्रेसाइट है, सर्वोत्तम कोयला है, कौन सा? एंथ्रेसाइट। जल में आसानी से घुलनशील है, तो प्यारे बच्चे नोट करेंगे जल में आसानी से घुलनशील है, क्या है? अमोनिया। जल में आसानी से घुलनशील क्या है? अमोनिया है, जल में आसानी से घुलनशील। गुर्दे की कार्यात्मक यूनिट क्या है? तो सभी प्यारे बच्चे बोलेंगे जो आपकी नेफ्रॉन है, गुर्दे की कार्यात्मक कार्यात्मक यूनिट क्या है आपके? नेफ्रॉन है। पेंगुइन चिड़ियाघर कहां पाई, पेंगुइन जो चिड़िया है वो कहां पाई जाती है? तो सभी प्यारे बच्चे एक बार नोट डाउन करेंगे, आपके पाई जाती है अंटार्कटिका के अंदर। अंटार्कटिका के अंदर पाई जाती है क्या? पेंगुइन नामक चिड़िया। बोलेंगे एक बार सभी, याद हुआ या नहीं हुआ, है ना? चलिए अगली बात करें दोस्त, यहां पर प्रश्न संख्या आठ कि हाल ही में उपेंद्र सिंह रावत को कहां भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? तो भाई साहब उपेंद्र सिंह रावत को भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है कहां पर? युगांडा के अंदर। कहां पर नियुक्त किया गया है प्यारे बच्चे? युगांडा के अंदर। युगांडा के अंदर नियुक्त किया गया है उपेंद्र रावत को। अगली बात करें सर यहां पर सफलता सीरीज में कि बंद अर्थव्यवस्था से आप क्या समझते हैं? तो भाई साहब बंद अर्थव्यवस्था का मतलब होता है आयात निर्यात बंद, आयात निर्यात बंद, ठीक है, ये होता है बंद अर्थव्यवस्था से। अगली बात करें सर, भारत में सहकारी आंदोलन का जनक किसे माना जाता है? तो प्यारे बच्चे नोट करेंगे जो आपकी एफ निकोलसन है, जो आपके एफ निकोलसन है, इसे माना जाता है भारत में सहकारी आंदोलन का जनक। अगली बात करें लेजर प्रिंटर में कौन सा लेजर प्रकार प्रयुक्त होता है? तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे जो आपका अर्धचालक होता है, अर्धचालक लेजर, अर्धचालक लेजर जो होता है ये होता है आपका लेजर प्रिंटर के अंदर लेजर प्रयाग ले, लेजर का जो प्रकार होता है अर्धचालक, अर्धचालक लेजर होता है। सतलज नदी कहां से निकलती है? तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे तो सतलज नदी निकलती है आपके राक्षस ताल झील से। कहां से निकलती है? राक्षस ताल झील से निकलती है। कौन सी नदी? सतलज नदी। अगली बात करेंगे कि सर यमुना नदी कहां से निकलती है? तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे जो आपकी यमुनोत्री हिमनद से। कहां से निकलती है? यमुनोत्री हिमनद से निकलती है। यमुनोत्री हिमनद से निकलती है क्या? यमुना नदी। ठीक है, चलिए अगली बात करें सर प्रश्न संख्या नौ के बारे में कि हाल ही में किसे भारत के सबसे वैल्यूएबल ब्रांड का खिताब मिला है? तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे, भारत के सबसे वैल्यूएबल ब्रांड का जो खिताब दिया गया है टाटा ग्रुप को दिया गया है, जो कि एक गर्व की बात अपने भारत के लिए। अगली बात करें सर यहां पर प्रश्न संख्या पहला की भारत में सर्वोत्तम चाय कहां से पैदा होती है? तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे दार्जिलिंग से। और दार्जिलिंग की जो चाय है ना, काफी फेमस भी मानी जाती है दार्जिलिंग की चाय, ठीक है। अगली बात करें देश की सबसे लंबी नहर, तो प्यारे बच्चे नोट करेंगे इंदिरा गांधी। देश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? इंदिरा गांधी नहर है। विश्व में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक देश वो कौन सा है आपके? ब्राजील। ब्राजील हो जाएगा सबसे बड़ा उत्पादक देश। मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी, तो भाई साहब प्रभारी कौन थे? तो नाम नोट करेंगे सर जॉन मार्शल। कौन थे? सन सर जॉन मार्शल थे, ठीक है। चलिए अगली बात करेंगे सर नागार्जुन कौन थे? तो प्यारे बच्चे नागार्जुन थे आपके कौन? बौद्ध दार्शनिक। नागार्जुन कौन थे आपके? बौद्ध दार्शनिक थे नागार्जुन, ठीक है, हो गया इतना। चलिए अगली बात करें सर लास्ट क्वेश्चन आज का कि हाल ही में आईएसए की स्थायी समिति की आठवीं बैठक कहां पर आयोजित हुई है? तो प्यारे बच्चे आईएसए मतलब इंडियन सोलर एसोसिएशन, इसकी दो आठवें नंबर की जो बैठक है ये कहां पर आयोजित करी गई है? नई दिल्ली के अंदर, नई दिल्ली के अंदर आयोजित करी गई है। अब ये देख लीजिए प्रश्न आज के कि कौन गुलरुखी के उपन्यास से कविताएं लिखा करता था? तो प्यारे बच्चे जो आपका सिकंदर लोदी था, कौन? सिकंदर लोदी, ये लिखा करता था सिकंदर लोदी। दारा शिकोह ने किस सूफी सिलसिले को अपनाया? तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे कादिरी, कादिरी को अपनाया था। अगली बात करें किस अनुच्छेद के तहत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाए, कानून बनाने का अधिकार प्रदान किया गया है? तो प्यारे बच्चे नोट करेंगे आर्टिकल 11 के अंदर, आर्टिकल 11 के अंदर। चंदन पेड़ को क्या माना जाता है? तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे एक बार, चंदन पेड़ को माना जाता है आपके आंशिक मूल परजीवी, आंशिक मूल परजीवी माना जाता है चंदन पेड़ को। आलू किस कुल से संबंधित है? तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे आलू जो है आपके सोलेनेसी, सोलेनेसी नामक कुल से संबंधित है आलू।
ठीक है, चलिए अब ये है आपकी staticgk, ठीक है, और, और जो टॉपिक है वो ही कल वाला ही है, भारत में प्रथम महिलाएं। इसके अलावा कल आपको नेक्स्ट टॉपिक मिलेगा अच्छा सा कोई, ठीक है। आपको अगर कोई टॉपिक पढ़ना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि आपको स्टैटिक का कौन सा टॉपिक चाहिए, उस टॉपिक पर कल वीडियो बना देंगे, ठीक है, वो टॉपिक ले आएंगे, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताना एक बार। संयुक्त राष्ट्र संघ इनमें से भारत की प्रथम महिला भारतीय, संयुक्त राष्ट्र संघ भारत की प्रथम महिला भारतीय राजदूत कौन थी? तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे एक बार, ये कौन थी आपके? ये थी आपके विजया लक्ष्मी पंडित। नाम नोट करेंगे विजया लक्ष्मी पंडित का, विजया लक्ष्मी पंडित, ठीक है, विजया लक्ष्मी पंडित। अगली बात करें सर, इंग्लिश चैनल पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला, तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे, यहां पर नाम आ जाएगा आपके आरती शाह। यहां पर क्या नाम आ जाएगा आपके? आरती शाह नाम आ जाएगा। अगली बात करें सर, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे मदर टेरेसा। मदर टेरेसा थी प्रथम भारतीय महिला। अगली बात करें सर, एवरेस्ट शिखर पर पहुंचने वाली भारत की प्रथम महिला, एवरेस्ट शिखर पर कौन पहुंची है? बछेंद्री पाल। एवरेस्ट शिखर पर कौन पहुंची है? बछेंद्री पाल पहुंची है एवरेस्ट शिखर पर। मिस वर्ल्ड बनने वाली भारत की प्रथम महिला, तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे एक बार, कुमारी रीता फारिया। नाम नोट करेंगे कुमारी रीता फारिया जी का, कुमारी रीता फारिया। अगली बात करें सर, एवरेस्ट पर लगातार दो बार चढ़ने वाली भारत की प्रथम महिला, तो प्यारे बच्चे नोट करेंगे क्या हो जाएगा? संतोष यादव। संतोष यादव हो जाएगा इनका नाम, संतोष यादव। मिस यूनिवर्स बनने वाली भारत की प्रथम महिला, तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे एक बार, जो आपके सुस्मिता सेन है, जो आपकी सुस्मिता सेन है, ये बनी है। ओलंपिक में कोई पदक पाने वाली भारत की प्रथम भारतीय महिला, ठीक है, प्रथम भारतीय महिला, तो सभी प्यारे बच्चे एक बार जरूर से नोट करेंगे कर्णम मल्लेश्वरी का नाम। किसका? कर्णम मल्लेश्वरी, कर्णम मल्लेश्वरी का नाम। अगली बात करें सर, अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय महिला, तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे कल्पना चावला का नाम। किसका? कल्पना चावला, कल्पना चावला का नाम। अगली बात करें सर, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारत की प्रथम महिला, तो सभी प्यारे बच्चे नोट करेंगे एक बार, जो आपके कमलजीत संधू है, कमलजीत संधू, कमलजीत संधू है, ये हो जाएंगी आपकी भारत की प्रथम महिला, ठीक है, पर जो आपकी स्वर्ण पदक जीतने वाली भारत की प्रथम महिला। अगली बात करें सर यहां पर, अगली बात करें कि सर ऑस्कर पुरस्कार प्राप्त करने, ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाली भारत की प्रथम महिला, तो सभी प्यारे बच्चे नाम नोट करेंगे किसका? भानु अथैया का। इसका नाम नोट करेंगे भानु अथैया का, सभी प्यारे बच्चे नाम नोट डाउन कर लेंगे। अगली बात करें सर राज्यसभा के लिए नामांकित होने वाली भारत की प्रथम महिला फिल्म अभिनेत्री, तो सभी प्यारे बच्चे नाम नोट करेंगे नरगिस, नरगिस दत्त का, नरगिस दत्त का नाम यहां पर आप नोट डाउन करेंगे। भारतीय सिनेमा की प्रथम अभिनेत्री, तो प्यारे बच्चे नाम नोट करेंगे जो आपकी देविका, देविका रानी, देविका रानी रोरिका, देविका रानी रोरिका, ठीक है। चलिए अगली बात करें सर विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में पहली एकल का, पहली एकल का खिताब जीतने वाली भारत की प्रथम महिला, तो सभी प्यारे बच्चे नाम नोट करेंगे किसका? पीवी सिंधु का। किसका नाम नोट करेंगे यहां पर? पीवी सिंधु का यहां पर नाम नोट डाउन कर लेंगे। ओलंपिक बैडमिंटन में रजत पदक जीतने वाली भारत की प्रथम महिला, तो प्यारे बच्चे नाम नोट डाउन करेंगे पीवी सिंधु का यहां पर भी एक बार वापस से पीवी सिंधु का नाम यहां पर भी आप नोट डाउन कर लीजिए। अगली बात करें ओलंपिक बैडमिंटन में कांस्य पदक जीतने वाली भारत की प्रथम महिला, तो प्यारे बच्चे भारत की जो प्रथम महिला थी वो कौन थी आपके? साइना नेहवाल। साइना नेहवाल थी भारत की प्रथम महिला, साइना नेहवाल। चलिए अगली बात करें सर ओलंपिक कुश्ती में कांस्य पदक जीतने वाली भारत की प्रथम महिला, ओलंपिक के अंदर, ओलंपिक के अंदर किसने जीता है? साक्षी मलिक ने। ओलंपिक के अंदर किसने जीता है? साक्षी मलिक ने जीता है। ओलंपिक मुक्केबाजी में कांस्य पदक जीतने वाली भारत की जो प्रथम महिला है, तो प्यारे बच्चे नोट डाउन करेंगे मैरी कॉम। भारत की जो प्रथम महिला है प्यारे बच्चे नोट डाउन करेंगे मैरी कॉम के बारे में। अगली बात करें नोबेल पुरस्कार पाने वाली भारत की प्रथम महिला कौन थी, तो सभी प्यारे दोस्त एक बार नाम नोट करेंगे यहां पर किसका? मदर टेरेसा का। किसका नाम नोट करेंगे दोस्त? मदर टेरेसा का नाम यहां पर नोट डाउन कर लीजिएगा। मैन बुकर पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला, तो सभी प्यारे बच्चे नाम नोट डाउन करेंगे किसका? अरुंधति रॉय का। अरुंधति रॉय का यहां पर नाम आप नोट डाउन कर लीजिए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष, तो सभी प्यारे बच्चे नाम नोट डाउन करेंगे किसका?
सरोजनी नायडू का। किसका नाम नोट डाउन करेंगे? सरोजनी नायडू का। ठीक है भाई, चलिए अगली बात करें। ये मैंने कल आपसे क्वेश्चन पूछा था कि जूनियर कबड्डी विश्व चैंपियनशिप 2023 का जो खिताब है किसने जीता है? अपने देश भारत ने जीता है। ये है आपका आज का सवाल, आप कमेंट बॉक्स में आप इसका राइट आंसर दे दीजिएगा। ठीक है, चलिए क्लास के दोस्त आपकी समाप्ति हो चुकी है। I hope आपको क्लास अच्छी लगी होगी। ठीक है, चलिए मिलते हैं आपसे कल एक नई क्लास के साथ, नई जोश उमंग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।